चलो एक ख्वाब देखते हैं, एक ख्वाब जो आँखों से होकर दिल तक जाता हो, जहाँ हम भौरों सा गुनगुनाना और फूलों सा खिलखिलाना जानते हों, जहाँ हम अपने विश्वास से सींच कर अपने ख्वाबों को जीवित करना जानते हों। एक ख्वाब जहाँ सिर्फ प्रेम से रिश्ते निभाए जाते हों। चलो इस ख्वाब को अब पूरा कर दिखाते हैं। जो हम खुद के लिए चाहते हैं वो ही दूसरों को भी बांटते हैं। चलो एक बार फिर से सिर्फ प्रेम से रिश्ते निभाते हैं, अपने इस खूबसूरत ख्वाब को खूबसूरत सा हकीकत बनाते हैं। चलो हम ये ख्वाब सबको दिखाते हैं। With a cute smile and positive thoughts, good morning friends, and first of all welcome and welcome back to this channel. तो दोस्तों, जैसा कि हम सभी जानते हैं आज 14 February है। कौन-कौन से डे सेलिब्रेट किए जाते हैं ये सब हमें पता है। तो आज का दिन मैं कैसे सेलिब्रेट करती हूँ यही आपसे शेयर करने वाली हूँ। तो सबसे पहले मैं उठकर मॉर्निंग रूटीन को फॉलो की, उसके बाद मार्केट से कुछ पूजा का सामान लेते आई। मॉर्निंग रूटीन में मैं ब्रश की, उसके बाद मैं नहाई, क्योंकि मार्केट जाना था तो मैं सोची पूजा का सामान लाना है तो मैं नहाने के बाद ही मार्केट जाऊँ। तो मैंने ब्रश करने के बाद सीधे नहा ली और उसके बाद ही मार्केट गई। फिर मार्केट से मैं धूपदानी और कुछ घी का डब्बा जो मुझे चाहिए था और बाकी कुछ सारे सामान तो मेरे पास पूजा का सारा कुछ था, बस इतना ही लेना था तो ये मैं ली। तो ये धूपदानी बहुत ही प्यारा था और मैं बहुत दिन से इसे लेना चाह रही थी, पर फाइनली आज मैंने इसे ले लिया। और साथ ही मैं दो ये घी के डब्बे ली, क्योंकि मुझे पूजा में ज़्यादा घी के दिए जलाना पसंद है। अगरबत्ती ये सब मैं बहुत कम प्रेफर करती हूँ। खैर, इसके बाद थोड़ा सा पूजा वाला रैक को अच्छे से की, थोड़ा सा आ, थोड़ा सा अच्छे से सरियाई, उसके बाद अच्छे से पूजा की। ऐसे जनरली क्या था, बस धूप या फिर दिया जला देती थी, लेकिन आज थोड़ा अच्छे से पूजा की। और फिर इधर मेरा तो ये प्लांट है एलोवेरा का, इसमें भी इसमें तो पानी डालती हूँ, क्योंकि ऐसे जल वहाँ पे तो डाल नहीं सकते हैं, तो गॉड को याद करके इसमें ही जल डाल देती हूँ। इस तरह से क्या है कि अपना पॉजिटिविटी थोड़ा प्लांट को भी मिल जाता है, और फिर इस तरह से मैं प्लांट में जल भी डाल देती हूँ। और फिर उसके बाद मैं थोड़ा सा रैक को ठीक करने के बाद फिर मैंने पूजा की।
आज सरस्वती पूजा तो है ही, साथ में वैलेंटाइंस डे भी सेलिब्रेट किए जाते हैं। तो सबसे पहले सरस्वती पूजा की सबको बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। माँ सरस्वती सभी को सही रास्ता दिखाएं और सबके जीवन में ढेर सारा प्यार हो। आज तो valentineday भी है, पर आज के ही दिन हमारे बहुत सारे वीर शहीद हुए थे। मैं ये नहीं कहती कि आज कुछ एंजॉय ही नहीं करो, लाइफ है तो जीना तो है ही, बट थोड़ा सा उन वीर सपूत के लिए भी प्रेयर ज़रूर कर लेना। ईश्वर उन शहीद वीरों के फैमिली को हिम्मत दे, साथ दें और उनकी आत्मा को शांति दें। पूजा करने के बाद मन में एक अलग ही शांति होती है, सुकून होता है और ऐसा लगता है जैसे कोई आपके साथ है और अगर उनका आशीर्वाद हमारे साथ हो तो हम कुछ भी कर सकते हैं। आज मेरे छोटे भाई का बर्थडे भी है, तो मैं सोच ही रही थी कि कैसे सेलिब्रेट करूं, कि तभी एक आइडिया आया। फिर क्या था, मैं मेरी छोटी बहन को कॉल की और फिर हम दोनों चले गए केक शॉप पर। अभी तक भाई को कुछ पता नहीं था, हम दोनों बहन मिलकर उसके लिए एक छोटा सा सरप्राइज़ रखे थे। यहाँ पर हम केक लेने में थोड़ा सा कंफ्यूज थे कि उसके लिए क्या लें, क्योंकि ना उसको रेड वेलवेट वाला भी केक बहुत पसंद है और चॉकलेट वाला भी केक पसंद है। फिर हम सोचे कि चलो रात में तो वो रेड वेलवेट वाला ही केक कट किया है, तो क्यों ना हम चॉकलेट केक ले लें। तो फिर फाइनली हम दोनों बहन का डिसीजन हुआ, क्योंकि इसका थोड़ा डिज़ाइन भी हम लोग को ज़्यादा अच्छा लग रहा था और ठीक था। तो फिर फाइनली डिसीजन हुआ मेरा और मेरी बहन का कि चलो ये, ये चॉकलेट केक ही ले लेते हैं, ये भी उसे पसंद है और ये हम लोगों को भी पसंद है, हम लोगों को तो दोनों ही पसंद है, कोई भी चलेगा। पर फिर फाइनली हम लोग ये केक लिए और फिर हम केक लेने के बाद उसे कॉल किए और पास के ही एक रेस्टोरेंट में आने के लिए उसे बोल दिया और फिर हम तीनों लोग मिलकर उसका बर्थडे सेलिब्रेट किए, केक कट किए। फिर भाई के पैसे पर हम दोनों बहन खूब म-, खूब ऐश किए, जी भर कर खाए और बहुत सारी बातें किए।
Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you.
पता है, एक बात मैं और कहना चाहूँगी, यहाँ के ना स्टाफ मेंबर सब बहुत अच्छे थे, बहुत ज़्यादा कोऑपरेट किए। जब उन लोगों को पता चला कि हम लोग बर्थडे सेलिब्रेट करने आए तो बहुत ज़्यादा कोऑपरेट किए और हम लोग उनके लिए बहुत ज़्यादा थैंकफुल भी हैं। और फिर हम लोगों को भाई केक खिलाया, बहन को केक खिलाया, मुझे खिलाया। इसके बाद फिर उनको भी, भैया को भी केक खिलाए हम लोग। और फिर बहुत बहुत अच्छे थे, मतलब बहुत अच्छे से ट्रीट किए भैया।
और पता है जब हम लोग गए उस वक्त, जब हम लोग गए ना उस वक्त बहुत सारा स्पेस था, बहुत कम लोग थे, तो हम लोग तो बहुत, हम लोग को बहुत मज़ा आ रहा था क्योंकि बस हम ही लोग थे, पूरा अपने तरीके से वहाँ पे थे और मज़ा आ रहा था। फिर पता है लास्ट लास्ट तक पूरा सीट फुल हो गया था, पर खैर हम लोग फिर भी बहुत इंजॉय किए और फिर बहुत सारा चीज़ खाएँ और बहुत ज़्यादा मज़ा आया। और सबसे अच्छी बात ये है कि चलो बर्थडे के थ्रू ही पर हम लोग मिले, बहुत दिनों के बाद हम लोग सब भाई बहन एक साथ मिले। मतलब पास में ही रहते हैं, लेकिन होता है ना कि इतना बड़ा सिटी है तो फिर पढ़ने के लिए रहते तो हमेशा तो मिल नहीं पाते हैं। तो फिर इस तरह से हम लोग मिले, बहुत सारा मस्ती किए, बहुत सारा मज़ा आया। उसके बाद शाम हो चुका था और फिर भाई को अपने दोस्तों को भी पार्टी देना था, तो फिर वो चला गया। और फिर मैं कुछ देर आराम की, और क्योंकि शाम में सरस्वती पूजा भी था तो उसे भी एंजॉय करने जाना था। तो फिर कुछ देर आराम करने के बाद मैं मेरी दोस्तों के साथ शाम में घूमने चली गई। पता है वैसे मैं इतने रात को जाती नहीं हूँ और उस दिन बहुत ज़्यादा थक भी गई थी, लेकिन फिर भी मतलब सरस्वती पूजा था, नहीं घूमने जाती तो अच्छा भी नहीं लगता, बस इसलिए। और फिर ऐसा तो है नहीं कि सरस्वती पूजा डेली डेली आ रहा हो, इतने दिनों के बाद आत, आता है, मतलब साल में एक दिन अगर नहीं जाती तो पूरा साल वेट करना पड़ता। फिर यही सोच कर मैं सोची नहीं यार आज तो चलो ही। फिर क्या वो रात भी हो गया था, फिर मैं मेरी दोस्त बोली कि चलो चलते हैं, तो फिर उसके साथ गई और फिर वहाँ पे बहुत अच्छा लगा, जाने के बाद भी बहुत अच्छा लगा। और फिर नहीं जाती तो मतलब पछताती, अच्छा ही हुआ कि मैं चली गई, वरना मैं सोचते ही रहती कि मैं नहीं गई, मैं नहीं गई। तो इससे अच्छा हुआ कि मैं चली गई, वहाँ पे जाकर बहुत अच्छा लगा है। पास में दुर्गा माँ भी थी तो पहले उनसे मिल ली, उसके बाद सरस्वती माँ से मिल ली। इतनी प्यारी लग रही थी सरस्वती माँ, मत ही कहो, मतलब कुछ कह ही नहीं सकती, इतनी प्यारी लग रही थी, बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रही थी। और फिर ढेर सारा पॉजिटिव वाइब्स लेकर मैं हॉस्टल आ गई। सच में माँ से मिलने के बाद या किसी भी मंदिर से आने के बाद इतना अच्छा महसूस होता है ना, इतनी पॉजिटिविटी महसूस होती है ना कि क्या ही बताऊँ, मतलब ये मन एकदम सा शांत हो जाता है। तो आज का दिन तो पूरा ऐसे ही बीता और बहुत ही अच्छा बीता।
और अंत में मेरे तरफ से आप सभी को सरस्वती पूजा की हार्दिक शुभकामनाएं। खुद खुश रहें और दूसरों को भी खुश रखें। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। Thank you.